आज के लेक्चर में हम करेंगे चैप्टर सेवन logarithm की Exercise-7A। इसमें पहला क्वेश्चन क्या है? Express the following in logarithm form. क्या करना है हमें? लॉग के फॉर्म में इन क्वेश्चंस को लिखना है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Four square is equals to sixteen. Four का स्क्वायर क्या है? सिक्सटीन है। इसको लॉग के फॉर्म में कैसे लिखेंगे? देखिए यहाँ पर ये क्या है? फोर क्या है हमारा? बेस है। टू क्या है? एक्सपोनेंट है। फोर क्या है? बेस। टू क्या है यहाँ पर? एक्सपोनेंट है। ये है हमारा नंबर। अब लॉग कैसे लिखेंगे? पहले हम लॉग लिखेंगे, फिर क्या लिखते हैं हम? बेस लिखेंगे। बेस यहाँ पर लिखेंगे फोर। ये समझ में आ रहा है? पहले हम क्या करेंगे? लॉग लिखेंगे, फिर जो बेस होगा उसको लिखेंगे, फिर ये नंबर सिक्सटीन is equals to ये जो पावर है उसको इक्वल के इस साइड लिखेंगे। ये है हमारा आंसर। समझ में आ रहा है कैसे लिखते हैं? सेकंड भी देखिए, लॉग लिखेंगे, बेस क्या है यहाँ पर? सेवन बेस है, ये एक्सपोनेंट है। क्या करेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे बेस। बेस क्या है यहाँ पर? सेवन है। बेस सेवन है। अब हम क्या लिखेंगे यहाँ? Number three forty three is equals to exponent क्या है हमारा यहाँ पर? थ्री है, तो इक्वल के इधर हमारा हो गया थ्री। क्या करते हैं यहाँ फिर देखिए लॉग लिखा हमने, ये क्या है? ये है हमारा बेस, तो ये लिख लिया हमने। क्या है ये? बेस है। बेस के बाद क्या करेंगे हम? नंबर लिखेंगे। ये होता है हमारा number one by nine is equals to ये जो है हमारा ये क्या है? एक्सपोनेंट है। ये हो गया माइनस टू। ये है हमारा आंसर। आ रहा है समझ में? फोर्थ क्वेश्चन भी देखिए, यहाँ पर क्या है? सिक्स की power zero is equals to one. Six क्या है? बेस है। लॉग बेस, फिर क्या करेंगे हम? नंबर लिखेंगे। ये बेस है, ये पावर है, ये है हमारा नंबर। ये नंबर लिखा हमने। इधर क्या आएगा हमारा? जीरो आएगा। जीरो क्या है यहाँ पर? एक्सपोनेंट है। एक्सपोनेंट जो होगा उसे क्या कैसे लिखेंगे? इक्वल के इस साइड हमारा क्या है यहाँ पर? एक्सपोनेंट है। नीचे ये क्या है? ये है हमारा बेस। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में क्या है? थर्टी सिक्स की power one by two is equals to six है। थर्टी सिक्स यहाँ क्या है? बेस है। ये है हमारा एक्सपोनेंट। तो लॉग लिखेंगे, फिर क्या लिखते हैं हम? बेस को, बेस क्या है? थर्टी सिक्स फिर क्या होगा यहाँ पर? ये number six is equals to ये हमारा जो एक्सपोनेंट है, ये राइट हैंड साइड आ जाएगा। आ रहा है समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर लॉग लिखेंगे हम। बेस क्या है यहाँ? ये बेस है, ये पावर है, ये है हमारा नंबर। तो बेस क्या है यहाँ पर? टेन है। टेन बेस है, उसके बाद क्या लिखेंगे? जो नंबर लिखा हुआ है इज इक्वल्स टू जो हमारा एक्सपोनेंट है उसे इक्वल के इस साइड रखेंगे। ये हो गया। आ रहा है समझ में? देखिए कितना इजी है। अगर आप चैप्टर सिक्स INDICES पढ़े हैं तो ये आपको पता होगा कौन सा बेस होता है और कौन सा एक्सपोनेंट होता है। फिर देखिए इस वाले क्वेश्चन में ये लॉग है, ये क्या है? ये है हमारा बेस, ये है एक्सपोनेंट, ये बेस है और वो क्या है? एक्सपोनेंट है। लॉग लिखा, फिर हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? बेस लिखेंगे। बेस लिखने के बाद क्या करेंगे? नंबर लिखेंगे। ये बेस, ये एक्सपोनेंट, ये है हमारा number. 25 is equals to exponent है टू बाय थ्री। आ गया समझ में? नोट करिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। सेकंड क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? Change the following into exponent form. यहाँ पर क्या करना है? यहाँ हमारा लॉग के फॉर्म में लिखा हुआ है, इसे हमें एक्सपोनेंट के फॉर्म में लिखना है। एक्सपोनेंट के फॉर्म में लिखना है। देखिए लॉग में ये क्या होता है? ये होता है हमारा बेस, इक्वल के इस साइड ये क्या होता है? एक्सपोनेंट, ये है हमारा नंबर। आ रहा है समझ में? अब देखिए एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखना है, क्या करेंगे हम? सबसे पहले क्या लिखते हैं? बेस को। तो बेस यहाँ है थ्री। बेस लिखने के बाद बेस के ऊपर क्या रहता है? पावर रहता है। बेस के ऊपर क्या होता है? एक्सपोनेंट होता है। तो बेस के ऊपर हम लिखेंगे फोर, फिर ये क्या आ जाएगा हमारा नंबर एट्टी वन। आ गया समझ में? सेकंड क्वेश्चन में देखिए, ये है हमारा बेस यानी फाइव। बेस के बाद ये क्या होता है? पावर, और ये है हमारा नंबर। ये हो गया। कितना इजी है, बस आपको क्या करना है, बेस और एक्सपोनेंट को देखना है, उस हिसाब से हमको लिखना है। क्या है यहाँ पर बेस ट्वेंटी सेवन, तो बेस लिख दिए। बेस के ऊपर क्या होती है? पावर। ये होता है हमारा power four by three is equals to ये है नंबर। यहाँ पर इसको क्या करना है हमें, लॉग में दिया हुआ है, एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखना है। ये हो गया हमारा आंसर। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में देखिए, यहाँ लॉग ये क्या है, टू क्या है यहाँ पर, बेस है।
ये है बेस, ये है एक्सपोनेंट। क्या लिखेंगे? बेस लिखेंगे। फिर बेस के ऊपर क्या होता है? पावर होता है, एक्सपोनेंट होता है। ये हो गया minus two is equals to, ये है हमारा नंबर वन बाय फोर। यहाँ पर देखिए ये क्या है? बेस, तो बेस लिखा हमने। बेस के बाद बेस के ऊपर क्या होती है? पावर होती है। तो ये है हमारा power minus three, minus three यहाँ पर लिखेंगे। फिर ये क्या है? Number one upon twenty five. Next question में देखिए ये क्या है हमारा? ये है बेस टेन, टेन बेस है। अब बेस के ऊपर हम क्या लिखेंगे? पावर लिखेंगे। पावर क्या है? माइनस टू है। Minus two is equals to zero point zero one. आ रहा है समझ में? नोट कर लीजिए। फिर हम थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए थर्ड क्वेश्चन में लिखा हुआ है find the value of log four sixty four. यहाँ क्या करना है हमें? ये जो क्वेश्चन दिए हुए हैं इनकी क्या करनी है हमें? वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालेंगे? देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है लॉग, ये फोर क्या है? बेस है और ये नंबर। देखिए log four sixty four is equals to, equal के बाद क्या आता है हमारा? यहाँ पर मान लीजिए कुछ एक्स है, क्या है? एक्स। अब देखिए इसको हम एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखें तो कैसे लिखेंगे? ये बेस, ये क्या हो जाता है? Power is equals to sixty four, ये हो जाता है ना। बेस, बेस के ऊपर पावर है और ये हो गया हमारा नंबर। अब देखिए ये हमने पढ़ा है चैप्टर सिक्स INDICES में, हमें यहाँ पर क्या करना है? एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। हमें ये वाला फाइंड करना है ना, लॉग फोर और ये सिक्सटी फोर लिखा हुआ है, इसे क्या करना है? इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। इसको हमने मान लिया एक्स। अगर एक्स की वैल्यू आ गई यानी इसकी वैल्यू आ गई, तो यहाँ एक्स कैसे फाइंड करेंगे? देखिए फोर एक्स है, इसे क्या लिख सकते हैं? फोर की पावर थ्री, फोर फोर जो सिक्सटीन, फोर जो सिक्सटी फोर, ये हो गया फोर की पावर थ्री हो गया। अब देखिए बेस फोर, यहाँ पर फोर, बेस सेम है, A M is equals to B M है। अगर बेस हमारा सेम होता है, सॉरी यहाँ पर देखिए ए एन, बेस अगर हमारा सेम होता है तो पावर जो है वो अपने आप इक्वल हो जाएंगी। ये हमने चैप्टर सिक्स में पढ़ा है, अगर बेस इक्वल होता है तो पावर क्या हो जाती है? इक्वल हो जाती है। यहाँ पर देखिए बेस हमारा सेम है तो पावर इक्वल यानी x is equals to three. X की वैल्यू क्या आ गई? यहाँ से थ्री आ गई। अब x हमने किसको माना था? इसको माना था, तो इसकी वैल्यू आ गई थ्री। आ रहा है समझ में? सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर ये क्या है? बेस है, ये सिक्सटीन नंबर है। इसको हम मान लेते हैं कि log two base sixteen is equals to y, y मान लेते हैं इसको। अब हम इसको एक्सपोनेंट फॉर्म में कैसे लिखेंगे? बेस, बेस के ऊपर ये पावर इज इक्वल्स टू सिक्सटीन। फिर देखिए यहाँ क्या करेंगे, ये लिखा हुआ है हमारा टू की पावर y, तो यहाँ पर भी हम टू की पावर में लिखेंगे ताकि हमारा बेस सेम हो जाए, और बेस सेम हो जाएगा तो पावर भी इक्वल हो जाएंगे। तो ये हो गया two y is equals to, इसे क्या लिखेंगे, टू की पावर फोर, टू टू जो फोर टू जो एट टू जो सिक्सटीन, यानी टू की पावर क्या लिख रहे हैं यहाँ पर, फोर लिख रहे हैं। बे-, बेस हमारा क्या है, सेम है, बेस सेम हो गया तो पावर इक्वल हो जाएंगी, y is equals to four. Y की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से, फोर आ गई। अब y हमने इसको माना था, यानी इसकी वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गया। आ रहा है समझ में? थर्ड क्वेश्चन देखिए, इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको मान लीजिए ये है ए के इक्वल, ये पूरा हमारा क्या है, ए के इक्वल है। इसको हम एक्सपोनेंट फॉर्म में कैसे लिखेंगे, ये है बेस, बेस के ऊपर power is equals to one by nine. आ रहा है समझ में? अब देखिए ये है three a is equals to one upon three, ये नाइन क्या है, स्क्वायर है। अब देखिए यहाँ पर अगर जिसने एक्सपोनेंट जो चैप्टर सिक्स INDICES है उसको अगर नहीं पढ़ा है तो यहाँ पर उसे समझ में नहीं आएगा, इसलिए ये चैप्टर पढ़ने से पहले एक्सपोनेंट चैप्टर जरूर पढ़ लीजिएगा। अब देखिए यहाँ से ये हो गया, इसको क्या लिखेंगे हम, थ्री की पावर माइनस टू। ये चीज़ आया समझ में? थ्री की पावर माइनस टू क्यों है? देखिए जब हमारा ये जो पावर है निगेटिव आ जाए, जब पावर निगेटिव आ जाती है तो नंबर को हम रेसिप्रोकल कर देते हैं, पावर हो जाएगी पॉजिटिव। आ रहा है समझ में? जब पावर निगेटिव आ जाए, जैसे ए की पावर अगर माइनस एम है, क्या हो जाएगा, ये नंबर, ये बेस रेसिप्रोकल में पावर माइनस में है तो ये प्लस में आ जाएगा। ये देखिए यहाँ ये चीज़ दिया हुआ था, हमने इसको इस फॉर्म में लिखा, ये हो गया। यहाँ से देखिए हमारा बेस थ्री, इधर भी थ्री, तो बेस बेस क्या है, इक्वल है। जब बेस इक्वल हो गए तो पावर भी क्या हो जाएंगी, इक्वल हो जाएंगी। यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू आ गई, यानी इसकी वैल्यू है हमारा Minus two. Log three base one by nine क्या है? माइनस टू। आ गया समझ में? नोट करिए, फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। फोर्थ क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है? लॉग, ये बेस है हमारा वन बाय टू और ये है सिक्सटीन है हमारा नंबर। इसे हम क्या करेंगे? लेट करते हैं कि log base one by two sixteen is equals to x है। इसे हम एक्स लेट करते हैं। फिर देखिए हम क्या करें, इसे एक्सपोनेंट फॉर्म में लिखें। ये हो गया हमारा बेस वन बाय टू, इसकी पावर क्या है? एक्स है, इज इक्वल्स टू ये हो गया हमारा नंबर, ये सिक्सटीन है। यहाँ पर क्या करेंगे देखिए, वन बाय टू की power x is equals to, इसे क्या करें हम टू के फॉर्म में लिखते हैं। ये है हमारा टू की पावर फोर, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, ये क्या है? टू की पावर फोर है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ लिखा है वन बाय टू, यहाँ लिखा है टू, टू क्या है यहाँ पर? रेसिप्रोकल में है। इसे हम क्या करते हैं देखिए वन बाय टू है, इसको क्या लिख सकते हैं? टू की पावर माइनस वन लिख सकते हैं। वन बाय टू को टू की पावर माइनस वन लिख सकते हैं। देखिए यहाँ क्या है, निगेटिव इंडेक्स है, यानी ये नंबर क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल में, रेसिप्रोकल में हो गया। अब ये क्या हो गया, पॉजिटिव बन गया, यानी वन अपॉन टू। इसे हम ये लिख सकते हैं और इसको ये लिख सकते हैं। तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू की पावर माइनस वन और ये क्या बाहर लगा हुआ है, एक्स, ये हो गया। अब देखिए टू पावर के ऊपर पावर, तो पावर मल्टीप्लाई हो जाएंगी, तो क्या आ जाएगा, टू के ऊपर minus minus one into x क्या आएगा, minus x is equals to two की पावर फोर। बेस, बेस क्या है, इक्वल है, सेम है, तो पावर भी क्या हो जाएंगी, सेम हो जाएंगी, यानी minus x is equals to four, x is equals to minus four. यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस फोर, यानी इसकी वैल्यू है हमारी माइनस फोर। आ रहा है समझ में? नोट करिए। फिर हम फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, log base one by ten hundred is equals to, हम ले लेते हैं, ये है हमारा y, अब देखिए इसको कैसे लिखेंगे एक्सपोनेंट फॉर्म में। ये है हमारा बेस, बेस और ये क्या है, पावर है, ये एक्सपोनेंट है, इज इक्वल्स टू ये है हमारा नंबर। ये चीज आ गया समझ में लिखना। कैसे लिखते हैं, बेस, बेस के ऊपर क्या होता है, पावर होता है, तो ये है हमारा पावर और ये नंबर, ये बेस पावर नंबर। आ रहा है समझ में। फिर देखिए ये हो गया, ये क्या है, ये है हमारा टेन का स्क्वायर, ये लिखा हुआ है। अब देखिए अभी हमने यहाँ पर देखा है ये वन बाय टू है, यहाँ पर वन बाय टेन है, इसको हमने क्या लिखा है, टू की पावर माइनस वन, तो यहाँ पर इसको क्या लिखेंगे, टेन की पावर माइनस वन और उसकी पावर क्या है, वाई। ये चीज़ आया समझ में। देखिए पावर क्या हो गई यहाँ पर, माइनस वन यानी निगेटिव हो गई। जब निगेटिव हो जाता है नंबर क्या हो जाता है, रेसिप्रोकल में, और पावर पॉजिटिव हो जाएगी। ये आ गया, ये आया समझ में। अब देखिए यहाँ पर करेंगे ten minus one into y minus y is equals to ten square, base base same, power भी क्या हो गया सेम। ये आ गया यहाँ से answer, minus y is equals to two, minus इधर चला गया तो y is equals to minus two. आ गया समझ में। यानी इस, इसकी वैल्यू क्या आ गई हमारी, माइनस टू। अब हम ये क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है, लॉग फोर और ये क्या है number one by sixty four. इसको लेट करते हैं, ये z है, इस पूरे को हमने क्या लेट किया, ये है z। अब देखिए ये हो गया हमारा बेस, ये हो गया पावर, ये क्या लिखा हुआ है one, one by sixty four, four z is equals to ये क्या है वन बाय फोर का क्यूब है, फोर फोर जो सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जो सिक्सटी फोर, तो वन बाय सिक्सटी फोर को क्या लिखेंगे, वन और नीचे क्या है फोर का क्यूब है। अब देखिए यहाँ से इसे हम क्या करते हैं, ऊपर ले जाएंगे, जैसे वन बाय टू लिखा हुआ है, वन बाय टू, इसे हम क्या लिखेंगे, टू की पावर माइनस वन, ये लिखेंगे ना, वन बाय टू है, टू की power minus one, negative number, तो नंबर यहाँ क्या हो गया, सॉरी निगेटिव पावर है, नंबर क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल में और पावर हो जाएगी पॉजिटिव। ये चीज़ आ रहा है समझ में। चैप्टर सिक्स अगर आपने पढ़ा है तो ये बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर ये क्या है, ये लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर ये माइनस में है, फिर ये रेसिप्रोकल और ये पावर क्या हो जाएगी पॉजिटिव। इसको हमने क्या किया, इस फॉर्म में लिख लिया, फोर की power z, base base same, तो हमारा z is equals to minus three आ गया, यानी इसकी वैल्यू क्या आ गई माइनस थ्री। आ गया समझ में, नोट करिए। फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन।
फोर्थ क्वेश्चन में क्या करना है हमें? Find the value of x. X की यहाँ पर वैल्यू फाइंड करनी है। लॉग बेस क्या है यहाँ? X है। 16 क्या है? नंबर, और 4 क्या है? पावर है। यहाँ पर हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। कैसे करेंगे? ये है हमारा बेस, ये लिख लिया, ये है पावर, ये हो गया यहाँ पर, और ये है नंबर। इसको क्या किया हमने? ये लॉग फॉर्म में है, इसको हमने एक्सपोनेंट के फॉर्म में लिख लिया। अब देखिए ये है x की पावर 4, बेस, बेस के ऊपर पावर और ये नंबर, ये हो गया x की पावर 4, ये क्या है? 2 की पावर 4। अब देखिए यहाँ पर हमारा ये पावर दोनों क्या है? सेम है, पावर सेम है तो बेस इक्वल हो जाएंगे, यानी x की वैल्यू आ गई 2। आ गया समझ में? अगर बेस इक्वल है तो पावर इक्वल हो जाएंगे, पावर इक्वल है तो बेस हमारा इक्वल हो जाएगा। आ रहा है समझ में? सेकंड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी x की वैल्यू फाइंड करनी है। ये है बेस, ये है पावर और ये नंबर। तो बेस, बेस के ऊपर power is equals to one by twenty seven. One by twenty seven है, इसे क्या लिखेंगे? 3 की पावर 3, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे 3 की पावर माइनस थ्री। जब नंबर रेसिप्रोकल में होता है और उसे ये रेसिप्रोकल में है, इसे हमें क्या करना है? ऊपर लाना है, यानी ये 3 है, ये 3, इसे ऊपर लाना है तो क्या हो जाएगा ये? आ रहा है समझ में? या देखिए इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ये, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, x की पावर 3 है। अब अगर हम इसको क्या करें, ये लिखा है वन बाय थ्री और इसकी पावर क्या है? 3 है, इसकी पावर क्या है? 3 है। यहाँ से देखिए हमारा ये पावर, ये पावर क्या है? इक्वल है, यानी बेस भी हमारा इक्वल होगा, x की power, sorry x is equals to one by three. यहाँ पर देखिए हमारा पावर क्या है? इक्वल है, 3 3 है, तो बेस भी क्या हो जाएंगे? इक्वल हो जाएंगे। ये चीज आया समझ में? देखिए यहाँ पर 3 की पावर 3 है 27, यहाँ हमने होल क्यों लिखा? क्योंकि 1 की पावर अगर 3 करेंगे तो क्या आएगा? 1 ही आएगा, यानी 1 की जगह हम 1 की पावर 3 लिख सकते हैं। ये 1 है, 1 की जगह 1 की पावर 3 लिख देंगे तो क्या आ जाएगा? 1 की पावर 3, नीचे 3 की पावर 3, फिर हमारा पावर सेम, तो इसे ऐसे लिख सकते हैं। यही चीज हमने यहाँ पर लिखा है। आ रहा है समझ में? थर्ड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या है? लॉग एक्स बेस है हमारा 343 is equals to minus three, base ये है power is equals to 343।
फिर क्या करेंगे, ये है हमारा, ये किसका किसका क्यूब होता है, ये होता है हमारा सेवन का क्यूब। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन सेवन जा थ्री फोर्टी थ्री। क्या हो गया ये, ये हो गया सेवन का क्यूब। अब देखिए यहाँ से, यहाँ माइनस थ्री है, यहाँ थ्री है, दोनों को सेम नंबर कैसे लाएं? देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, निगेटिव है, निगेटिव इंडेक्स यानी नंबर क्या हो गया रेसिप्रोकल में, और ये हमारा पॉजिटिव हो गया। क्या हो जाता है, निगेटिव इंडेक्स मिले, निगेटिव पावर मिले, तो हम क्या करेंगे, ये जो बेस है इसको रेसिप्रोकल कर देंगे। बेस को क्या करेंगे, रेसिप्रोकल, ये नीचे आ गया, यानी जो न्यूमरेटर में है वो डिनोमिनेटर, अगर डिनोमिनेटर में है तो न्यूमरेटर में जाएगा। ये कर दिया। फिर ये पावर माइनस थ्री है तो प्लस थ्री हो जाएगा, प्लस थ्री होता तो माइनस थ्री हो जाएगा, यानी हमारे पावर की जो साइन है वो चेंज हो जाएगी। आ रहा है समझ में? अब देखिए यहाँ से हमारा ये ये इक्वल, यानी पावर इक्वल है तो बेस भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। One by x is equals to seven है। देखिए यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए सेवन बाय वन लिखा हुआ है, रेसिप्रोकल कर देंगे तो क्या आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा एक्स, ये ऊपर चला जाएगा, क्या हो जाएगा वन बाय सेवन। ये हो गया हमारा आंसर। ये चीज़ आया समझ में? देखिए वन बाय एक्स है, यहाँ सेवन बाय वन है, हमें वन बाय एक्स की वैल्यू नहीं चाहिए, वन बाय एक्स की वैल्यू सेवन आ रही है, हमें वैल्यू किसकी चाहिए, एक्स की चाहिए। एक्स लाने के लिए हम क्या करेंगे, ये वन बाय एक्स है, इसका हम रेसिप्रोकल कर रहे हैं, तो ये क्या हुआ, न्यूमरेटर में चला गया, वन डिनोमिनेटर में आ गया वन। अब जो इक्वल के इस साइड करेंगे उसको उधर भी करना पड़ेगा, यहाँ भी रेसिप्रोकल करेंगे। सेवन ऊपर था, ये आ गया नीचे, यानी एक्स की वैल्यू आ गई वन बाय सेवन। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर हम फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में भी यही करना है हमें, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। ये हो गया हमारा बेस, ये एक्सपोनेंट, ये नंबर, तो बेस, बेस के ऊपर ये क्या हो जाएगा, minus one is equals to zero point one, ये आएगा। अब देखिए यहाँ क्या है, एक्स की पावर माइनस वन है, यानी ये क्या हो जाएगा वन बाय एक्स, या ये लिखें या तो हम यहाँ पर करते हैं, ये क्या हो जाएगा one upon ten, zero point one क्या हो गया वन अपॉन टेन हो गया। यहाँ एक्स की पावर माइनस वन, देखिए टेन को क्या लिख सकते हैं, टेन को हम लिखेंगे टेन की पावर माइनस वन।
यहाँ पर हमने क्या किया है, टेन की पावर माइनस वन लिखा है। क्यों? देखिए ये है, ये क्या है, निगेटिव इंडेक्स, यानी ये बेस क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल में, और ये क्या हो जाएगा पॉजिटिव, यानी वन बाय टेन। इसको हमने ये लिख दिया। आ गया समझ में ये चीज। अब देखिए यहाँ से हमारा ये पावर ये पावर इक्वल, तो बेस क्या हो जाएंगे इक्वल, एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, टेन आ जाएगी। आ रहा है समझ में? फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर भी हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। x क्या है, यहाँ पर बेस है, तो बेस ये क्या हो गया पावर, ये क्या है एट क्या है हमारा नंबर है। आ रहा है समझ में? एट को क्या लिखेंगे, टू की पावर थ्री, ये हो गया। x, x की पावर सिक्स और यहाँ टू की पावर थ्री है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन में, यहाँ सिक्स है यहाँ पर थ्री, हमें इक्वल करना है तो हम क्या करेंगे, इसको लिख सकते हैं एक्स टू की पावर थ्री, ये लिख सकते हैं, पावर के ऊपर power two into three six, ये आ जाएगा। टू की पावर एक्स स्क्वायर की पावर थ्री यहाँ पर लिखा है। अब यहाँ से देखिए ये पावर ये पावर सेम, यानी base equal x square is equals to क्या आ गया, टू आ गया, x square is equals to two आ गया। अब ये स्क्वायर इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा अंडर रूट टू, यानी एक्स की वैल्यू आ गई हमारी अंडर रूट टू। एक्स की वैल्यू क्या है अंडर रूट टू है। यहाँ पर भी देखिए ये है बेस, ये है एक्सपोनेंट और ये है हमारा नंबर। फिर क्या करना है हमको, ये हो गया, ये इसे क्या लिख सकते हैं, टेन की पावर वन लिखेंगे इसको, क्या है ये टेन की पावर वन है। अब देखिए यहाँ से, यहाँ तो वन बाय टू है, यहाँ पर क्या है वन है। अब हम दोनों को इक्वल कैसे लाएंगे, हम दोनों को इक्वल कैसे लाएंगे ये देखते हैं। देखिए हमने पढ़ा है अगर जो इंडेक्स है वो क्या आ जाए फ्रैक्शन में, इंडेक्स अगर फ्रैक्शन में आ जाता है तो हम कैसे लिखेंगे, ये जो डिनोमिनेटर में है टू, देखिए ये ऐसे हो जाएगा, ये न्यूमरेटर वाला इसके साथ और डिनोमिनेटर में यहाँ चला जाता है, ये हो गया।
ये चीज़ आ रहा है समझ में? यहाँ क्या हो रहा है, जो डिनोमिनेटर में है ये यहाँ जाएगा और ये हो जाएगा अगर फ्रैक्शन में है, अगर फ्रैक्शन में है तब हम ये चीज़ करेंगे। यहाँ पर ये हो जाएगा, यहाँ नंबर क्या होगा, जो डिनोमिनेटर में वही नंबर उठकर यहाँ आ जाएगा और न्यूमरेटर वाला इसके पास रहेगा। तो यहाँ से क्या आ गया, under root x is equals to ten है। अंडर रूट एक्स क्या है, टेन है। अब देखिए यहाँ से अगर हम दोनों तरफ स्क्वायर कर दें, दोनों तरफ अगर हम स्क्वायर कर दें तो क्या आ जाएगा, इधर स्क्वायर करेंगे, इधर स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा हंड्रेड। ये क्या आ जाएगा, ये एक्स था और ये क्या लिखा हुआ है, ये टू है, इधर गया वन बाय टू, इसकी पावर टू, पावर के ऊपर पावर, पावर मल्टीप्लाई और ये कैंसिल, एक्स की वैल्यू आ गई हंड्रेड। ये चीज़ आया समझ में? ये दो क्वेश्चन टिक लगा लीजिए। ध्यान रखिएगा यहाँ पर वन बाय टू है, ये क्या हो जाएगा अंडर रूट में, ये हो गया। फिर क्या किया हमने, या तो इसे ना करके यहीं पर देखिए x की पावर वन बाय टू है और इधर टेन की पावर वन है, तो हम दोनों तरफ अगर टू क्या कर रहे हैं, अगर हम स्क्वायर कर दें, दोनों तरफ क्या कर दें, स्क्वायर कर देंगे तो क्या आ जाएगा, पावर के ऊपर पावर, पावर मल्टीप्लाई यानी टू टू कैंसिल, एक्स की वैल्यू, और ये हो जाएगा हंड्रेड। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेवेंथ पार्ट में क्या लिखा हुआ है, ये है अंडर रूट थ्री और ये क्या है, लॉग के नीचे लिखा है, यानी ये क्या है, बेस है, ये एक्सपोनेंट है, ये नंबर, तो बेस, ये एक्सपोनेंट, ये क्या है, नंबर है। अब क्या करेंगे, देखिए रूट थ्री का स्क्वायर क्या आएगा, थ्री आ जाएगा। रूट थ्री का स्क्वायर ये है थ्री, यहाँ देखिए ये क्या है, कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब टू लिखा हुआ है, और ये अंडर रूट में है तो ये कहाँ जाएगा, वन बाय टू डिनोमिनेटर में ये लिखा हुआ है, पावर के ऊपर पावर, पावर मल्टीप्लाई, थ्री की power one three is equals to x plus two, ये टू इधर जाएगा तो three minus two one, one क्या आ गया हमारा एक्स की वैल्यू, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर ये फिर यहाँ पर बेस हो गया, बेस के ऊपर ये क्या है, पावर एक्स प्लस एट लिखा हुआ है। अब देखिए अंडर रूट फाइव है, यहाँ पर कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या लिखा हुआ है, टू है, टू है तो क्या लिखेंगे, फाइव वन बाय टू, और ये हो गया फोर।
ये चीज़ आ रहा है समझ में? फिर देखिए पावर के ऊपर पावर, पावर मल्टीप्लाई में टू, टू जा फाइव का स्क्वायर क्या हो गया ट्वेंटी फाइव, ये आया, ये प्लस में इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, twenty five minus eight is equals to x, minus करेंगे ये आ गया सेवन और ये वन, एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई सेवनटीन। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर थ्री क्या है बेस, ये है हमारा एक्सपोनेंट थ्री की पावर फोर ये है। यहाँ से x की वैल्यू फाइंड करनी है। थ्री की पावर फोर क्या हो जाता है एट्टी वन, ये माइनस में इधर जाएगा प्लस, ये हो गया टेन हंड्रेड, ये आ गया। अब देखिए ये हंड्रेड क्या है टेन का स्क्वायर है, ये लिखा हमने, पावर पावर सेम, तो बेस भी हमारा क्या हो गया सेम। एक्स की वैल्यू क्या आ गई टेन आ गई। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर हम देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, if log base ten a is equals to m, express in term of a. हमें यहाँ पर क्या करना है, ये क्वेश्चन दिए हुए हैं, इन्हें हमें ए के टर्म में लिखना है। कैसे लिखना है, ए के टर्म में। यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है बेस है, ये ये एक्सपोनेंट है। तो यहाँ से क्या आ गया, ये बेस, ये exponent m is equals to a, base exponent और ये हो गया हमारा नंबर। तो ten m is equals to a है, ये हमें गिवन है। और फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, टेन थ्री एम हमें क्या करना है, यहाँ पर ए के फॉर्म में लिखना है। देखिए टेन की पावर थ्री एम है, इसको क्या लिख सकते हैं, टेन की पावर एम और इसकी पावर क्या है थ्री, तो m into three, three m आ गया। ये चीज़ें आ रहा है समझ में। अब देखिए यहाँ पर गिवन क्या है, टेन की पावर एम, एम है हमारा ए, तो यहाँ की क्या हो जाएगा ए और ये थ्री, यानी ए क्यूब। इसकी वैल्यू क्या आ गई, ए क्यूब आ गया। सेकंड क्वेश्चन देखिए, टेन एम प्लस टू है, यहाँ पर हमें क्या पता है ten m is equals to a, ये चीज गिवन है। यहाँ से ये कहाँ से आया हमारा लॉग, ये जो लिखा हुआ है लॉग के फॉर्म में, यहाँ से हमने क्या किया एक्सपोनेंट फॉर्म में लिख लिया। यहाँ टेन की पावर एम प्लस टू है, इसे क्या करना है हमें ए के फॉर्म में लिखना है, ए के टर्म में लिखना है। क्या करेंगे देखिए टेन एम प्लस टू, बीच में प्लस है, पावर हो और बीच में प्लस हो, क्या करेंगे टेन एम इंटू टेन की पावर टू, अगर आप चैप्टर सिक्स पढ़े हैं, तब ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा और ये बहुत इजी चैप्टर है। यहाँ पर क्या करना है? देखिए यहाँ क्या है? प्लस है। ये मल्टीप्लाई में बेस हमारा सेम है। बेस क्या है? सेम। बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएँगी। बेस सेम है और वो मल्टीप्लाई में तो पावर क्या हो जाएँगी? ऐड हो जाएँगी। तो ये हो गया। इसको ये लिख सकते हैं। अब देखिए टेन एम क्या है हमारा? ए है। ए इंटू टेन का स्क्वायर हंड्रेड, यानी आ गया हंड्रेड ए। इसकी वैल्यू क्या आ गई? हंड्रेड ए आ गई। थर्ड पार्ट देख लीजिए, इसमें भी देख क्या है? Ten five m minus three. अब देखिए पावर में माइनस है, माइनस है तो क्या हो जाएगा? Ten five m upon ten की पावर थ्री, यही होता है ना। अगर बेस सेम हो तो पावर माइनस हो जाएँगे, बेस सेम हो और वो डिवाइड में हो, बेस सेम है और वो डिवाइड में है तो पावर क्या हो जाएँगी? माइनस हो जाएँगे। बेस सेम हो और वो मल्टीप्लाई में हो तो पावर ऐड, डिवाइड में हो तो पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। यहाँ क्या हो गया? फाइव माइनस थ्री, इसको हम ये लिख सकते हैं यहाँ पर। अब ये है एम, ये हो गया, यहाँ m into five, five m हो गया। अब देखिए टेन एम क्या है यहाँ से? ए है, ये हमें गिवन है, तो ये हम लिखेंगे ए, ए की पावर फाइव अपॉन ये हो गया, यहाँ से आ गया ए की पावर फाइव अपॉन थाउजेंड। ये हो गया हमारा आंसर। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स देखते हैं। अब सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए, यहाँ है if log ten x is equals to m, log ten y is equals to n, write ten की power three m plus one in term of x। ये दिया हुआ है, इसको क्या करना है हमें? X के फॉर्म में लिखना है। देखिए यहाँ हमें क्या क्या गिवन है, पहले हम वो लिख लेते हैं। ये है बेस टेन, ये है पावर और ये है हमारा नंबर, ये दिया है। And log ten y is equals to n, तो ये बेस है, पावर क्या है n is equals to y, ये दो चीज हमें गिवन है। अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, इसे हम हमें x की फॉर्म में लिखना है। क्या लिखा हुआ है? Ten m ten three m plus one, इसको क्या लिख सकते हैं? Ten three m into ten की पावर वन, ये लिख सकते हैं। बेस सेम पावर ऐड हो जाएंगी, ये m है, बेस सेम तो पावर ऐड, ये लिख सकते हैं यहाँ पर। अब देखिए यहाँ क्या दिया है, टेन एम की पावर थ्री, इंटू टेन की पावर वन। यहाँ से देखिए टेन की पावर एम क्या है, एक्स है, टेन की पावर एम क्या लिख सकते हैं, एक्स, और ये थ्री इंटू टेन यानी टेन एक्स क्यूब। ये हो गया आंसर। क्या है आंसर, टेन एक्स क्यूब। हमने क्या किया, इसको हमने एक्स के फॉर्म में लिख दिया। सेकंड क्वेश्चन क्या है, टेन की power two n minus three in term of y. क्या करना है हमें, वाई के टर्म में लिखना है। देखिए ये हो गया टेन टू एन। अब देखिए power minus power, power minus power, जब पावर के बीच में प्लस हो, पावर के बीच में प्लस हो तो ऐसे लिखेंगे मल्टीप्लाई में, पावर के बीच में माइनस हो तो वो डिवाइड में। ये हो जाएगा टू एन। देखिए बेस सेम है और वो डिवाइड में है तो पावर क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है, टू एन माइनस थ्री ये लिख दिया हमने। अब इसको हम क्या लिखेंगे, टेन एन की पावर टू और ये हो गया three, n into two, two n आ गया। अब देखिए यहाँ टेन की पावर एन क्या है, वाई है, तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, वाई, तो वाई ये square, y square upon one thousand, ये है हमारा आंसर। आ गया। थर्ड क्वेश्चन में क्या करना है, x y in term of m and n. X y को हमें क्या करना है, एम और एन के फॉर्म में लिखना है। हम पहले जो क्वेश्चन में है उसको लिख लेते हैं। ये क्या है, बेस, ये है power is equals to number, base power is equals to number, ये दिया हुआ है। यहाँ क्या करना है, x y in term of m into, sorry, x into y in term of m and n, ये लिखना है। तो एक्स इंटू वाई, यहाँ क्या करेंगे, एक्स इंटू वाई, ये एक्स है, इसकी जगह क्या लिखेंगे, टेन एम इंटू ये वाई, वाई की जगह क्या लिखेंगे, टेन एन, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है, टेन इंटू टेन, यानी ये बेस इंटू बेस, बेस दोनों सेम है, पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, टेन एम प्लस एन। हमने एक्स वाई को किस फॉर्म में लिखा, एम एंड एन फॉर्म में, ये हो गया हमारा आंसर। आ गया समझ में। अब फोर्थ क्वेश्चन देखिए, x by y in term of m and n, यहाँ पर भी देखिए एक्स, एक्स क्या आया यहाँ से, टेन एम, वाई क्या आया, टेन एन, ये लिख दिया हमने। अब देखिए बेस हमारा क्या है, सेम है और वो डिवाइड में है, तो टेन एम माइनस एन हो जाएगा, पावर क्या हो जाएंगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, ये हो गया। हमने एक्स बाय वाई को क्या लिख दिया, टेन की पावर माइनस टेन की पावर एम माइनस एन, यानी एम एंड एन के फॉर्म में लिख दिया। आ गया समझ में।
नोट कर लीजिए इसे। फिर सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर लिखा है given log ten a is equals to m, log ten b is equals to n, log ten c क्या है, p है। एक्सप्रेस k, ये k है, in term of a b c। ये k की वैल्यू को हमें क्या करना है, a b और c के टर्म में लिखना है। जो क्वेश्चन में दिया है उसे हम पहले लिख लेते हैं। क्या दिया है, ये बेस है, ये एक्सपोनेंट है, is equals to number, base exponent is equals to b, base p is equals to c. ये हो गया। ये तीन चीज हमें दिया हुआ है। अब यहाँ से करते हैं। देखिए k is equals to ten two m plus three n minus five p दिया हुआ है। देखिए पावर क्या है, ऐड में, तो कैसे लिखेंगे इसे, ten two m into ten three n ये लिखेंगे। क्या दिया है, ten two m into ten three n, तो यहाँ बेस सेम तो पावर ऐड, इसे हम ये यहाँ, यहाँ तक आया समझ में। फिर क्या है, माइनस, माइनस में यानी नीचे चला गया, ये हो गया। अब इसको कैसे लिखेंगे, देखिए टेन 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 है, बेस सब सेम है, ऊपर मल्टीप्लाई तो दोनों को ऐड किया, ऐड करेंगे क्या आ जाएगा, two m plus three n, ये हो गया। नीचे क्या है, बेस सेम है, पावर अब क्या करेंगे, माइनस करेंगे, यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं। यहाँ तक आया समझ में। अब देखिए यहाँ क्या है, टेन एम की power two into ten n की पावर थ्री, ये तो लिख सकते हैं ना, यहाँ टू इंटू एम है, m into two, two m आ गया। फिर नीचे क्या है, टेन, इसको उधर लिखते हैं, टेन एम ये two into ten n into three upon ten p into five. क्या करना है हमें, ए बी सी के फॉर्म में लिखना है। टेन एम की वैल्यू क्या है, ए है, यहाँ लिख लेंगे ए स्क्वायर क्योंकि यहाँ स्क्वायर है। ये टेन एन क्या है, बी है, बाहर क्या लगा है, थ्री। फिर यहाँ क्या है, टेन पी क्या है, सी, पावर क्या है उसकी, फाइव। ये है a square b cube upon c five. ये हो गया हमारा आंसर। आ गया समझ में। क्या करना था, ए बी सी के फॉर्म में हमें के की वैल्यू को लिखना है। यहाँ के की वैल्यू क्या आ गई, a square b cube upon c five. Note कर लीजिए इसको।
एट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? If log five a is equals to log three base b is equals to three, हमें फाइंड करना है three a minus two b की वैल्यू। कैसे करेंगे? जो हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है लॉग में, इसे हम एक्सपोनेंट फॉर्म में लिख लेते हैं। ये फाइव क्या है? बेस, ये है power is equals to a, ये है बेस थ्री, ये क्या है? Power is equals to b. ये लिख लिया हमने। अब देखिए ए क्या आ गया यहाँ से? फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, बी क्या आ गया? थ्री थ्री जो नाइन थ्री जो ट्वेंटी सेवन। यहाँ से आ गया a is equals to twenty five, b is equals to twenty seven. ये आ गया। हमें फाइंड करना है three a minus two b, तो ए और बी की वैल्यू पुट कर देंगे। है यहाँ पर थ्री, ए क्या है? Twenty five minus two, b क्या है? ट्वेंटी सेवन। ये हो गया। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री फाइव जब फिफ्टीन, सेवेंटी फाइव, ये हो गया फोर और ये सॉरी ये हो गया फिफ्टी फोर, माइनस करेंगे आ जाएगा वन और ये आ जाएगा हमारा टू, क्या आ गया? Twenty one. Three a minus two b की वैल्यू आ गई ट्वेंटी वन। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए इसको। यहाँ से हमारी Exercise-7A कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट लेक्चर में हम सेवन बी की थ्योरी पढ़ेंगे। Thank you for watching this lecture.